नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Desi Khana Desi Vlog में। तो मैं आज आप सभी के लिए ghewar की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि खास करके सावन के महीने में बनाया जाता है। आप हरियाणा या राजस्थान में चले जाएंगे ना इस समय पे, तो इस समय पे आपको मार्केट में ghewar की मिठाई बहुत ज़्यादा रखी मिलेंगी, क्योंकि हरियाणा और राजस्थान में ghewar तीज के समय पे बहुत ज़्यादा बनाया भी जाता है और बहुत ज़्यादा ख़रीदा जाता है। तो इस बार आप ख़रीद कर नहीं बल्कि आप घर पर ghewar बना करके तैयार कीजिए, बिल्कुल जालीदार। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, तो रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ghewar के लिए चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप चीनी ली है और इसके अंदर डेढ़ कप डाल देंगे पानी और इसमें उबाल आने देंगे। तो चीनी पिघलने के बाद ना आप इसमें जो चाहे फ्लेवर डाल सकते हैं, जैसे केवड़ा एसेंस है या फिर इलायची का पाउडर है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो इसमें उबाल आ गया है। मैं इसके अंदर एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। इससे ना चाशनी में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अब इसे उबाल आने के बाद दो तीन मिनट आपको पका लेना है। जैसे चिपचिपी सी चाशनी बनानी है, एक तार के जैसी। बहुत ज़्यादा इसमें बिल्कुल ऐसा भी नहीं है कि आपको तार चेक करना है कि तार ही बनना ज़रूरी है, क्योंकि रखेंगे तब भी थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। तो बस इस तरह की आपको चिपचिपी सी चाशनी बना लेनी है। आप देख रहे हैं ना कि जैसे मैं हाथ पे इसे रब कर रही हूँ तो किस तरह से हल्का सा इसमें तार बन रहा है। बस इसी तरह की चाशनी आपको बना लेनी है। चाशनी बनने के बाद ना इसमें पाँच छः नींबू की बूंदें निचोड़ देनी है, जिससे कि चाशनी जमेगी नहीं। अगर हम चाशनी को रख देते हैं ना ज़्यादा समय के लिए तो उसमें क्रिस्टल बन जाते हैं, मतलब चीनी सी जमने लग जाती है। तो अगर आप नींबू निचोड़ देंगे तो बिल्कुल भी नहीं जमेगी। तो चाशनी बन गई है, इसे ढक करके साइड में रख देंगे। तो अभी हम क्या करेंगे कि कोई बड़ा सा बर्तन लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे चार चम्मच घी। तो मैंने यहाँ पे ये जो कढ़ाई है उसके अंदर लिया है और इसमें चार चम्मच मैंने घी डाल दिया है। अभी बर्फ़ का टुकड़ा लेंगे और इस तरीके से इसे खूब इसमें रब करेंगे। तो मतलब जो ये घी और बर्फ़ है ना, इसे आपको खूब अच्छे से मिलाना है जब तक कि बिल्कुल क्रीमी सा ना हो जाए। तो बर्फ़ को अभी साइड में कर देंगे और अब इसे हम हाथ से खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। जो घी है ना वो बिल्कुल क्रीम के जैसा हो जाना चाहिए, इतना आपको इसे मिलाना है। अगर आपको हाथ से मिलाने में परेशानी होती है तो फिर आप मिक्सी के जार में भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं ना जो मैंने घी लिया था वो बिल्कुल क्रीमी सा हो गया है। तो बस इसी स्टेज तक आपको इसे मिलाना है। अब उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कटोरी माप के मैदा ली हुई है, तो आधी मैदा लेंगे और इसके अंदर अच्छे से मिला लेंगे। तो ये जो मैंने मैदा ली है ना, इसे दो बार करके इसके अंदर मिला लेंगे। तो आपको घी और मैदा अच्छे से मिला लेना है, जैसे हम मोइन वगैरह में लगाते हैं ना उस तरीके से। तो ये चार चम्मच घी में एक कटोरी मैदा एकदम से परफेक्ट रहेगी। तो ये देखिए अच्छे से मिला लिया है। इसके बाद इसमें एक चम्मच बेसन डाल देंगे। बेसन से ghewar में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा।
फिर उसके बाद उसी कटोरी से माप के मैंने दूध लिया है, जिस कटोरी में हमने मैदा ली थी। तो थोड़ा थोड़ा दूध डाल के ना इसका इस तरीके से घोल सा बना लेंगे। तो एक ही बार में ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर आपको मिलाने में परेशानी होगी, इसमें बहुत ज़्यादा लम्स बन जाएँगे। तो शुरुआत में एक ही कटोरी दूध डाल के इसको अच्छे से मिला लेना है और दूध का हम सिर्फ एक कटोरी ही दूध का यूज करेंगे, बाकी इसके अंदर हम पानी डालेंगे। तो खूब अच्छे से आपको इसे हाथ से मिला लेना है, बिल्कुल क्रीमी सा इसका बैटर बना लेना है। तो आप देख सकते हैं ना कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है, ये बिल्कुल एकदम से अच्छे से हमने हाथ से मथ लिया है। इस समय पे इसमें ज़्यादा मेहनत का काम है, बाकी सब काम बहुत ही आसान है, बस इसे मिलाने में ही आपको थोड़ा सा समय लगेगा। तो तकरीबन इसे मिलाने में ना मैंने सात से आठ मिनट लगा दिए हैं। अब इस कटोरी में भर के मैंने एक कटोरी पानी लिया है, जिसमें मैदा ली थी उसी से, और ये पानी भी अच्छे से मिला देंगे। तो मैंने तकरीबन इसके अंदर एक कटोरी मैदा ली है और ढाई कटोरी के करीब मैंने इसमें पानी लिया है। और थोड़ा इसके अंदर हम बर्फ़ वगैरह भी डाल के रखेंगे ना तो उसका भी पानी बनेगा। तो तकरीबन आपको एक कटोरी मैदा में तीन कटोरी पानी की ज़रूरत होगी। तो ये देख सकते हैं ना आप किस तरह का मैंने घोल बना के तैयार किया है। अब इसके बाद एक नींबू का रस मैंने निकाल लिया है, वो भी इसके अंदर डाल देंगे। नींबू का रस डालने से क्या होगा ना कि जो घेवर है वो बिल्कुल क्रंची बनेगा। तो ये बिल्कुल आपको जितना पानी इसमें डाला है वो भी मैंने ठंडा यूज किया है और जो दूध लिया है वो भी बिल्कुल ठंडा। तो मतलब ये बैटर आपको बिल्कुल ठंडा और कुछ इस तरह का बना करके तैयार करना है। फिर इसके बाद ये कढ़ाई में मैंने बर्फ़ डाल ली है दूसरे में और इसके ऊपर इसे रख देंगे ताकि जो बैटर है ना वो बिल्कुल इसमें ठंडा बना रहे, गर्म ना हो। और यहाँ पे मैंने चाय वाला जो पैन होता है उसके अंदर रिफाइंड तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। आप घी भी ले सकते हैं इसकी जगह, लेकिन सरसों का तेल आपको बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आप सरसों का तेल लेंगे तो घेवर बिल्कुल ही अच्छा नहीं बनेगा। या तो आप रिफाइंड तेल लें या फिर आप घी लें और उसे बिल्कुल अच्छे से हाई फ्लेम पर गर्म होने दें। अगर आप ठंडे में डालेंगे तो बैटर नीचे जाके बैठ जाएगा और आपका घेवर बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। गैस की फ्लेम को भी आपको हाई रखना है और हाई फ्लेम पे ही चमचे से इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते जाना है। तो अगर आप चाहें तो बोतल में भी भर के इसे थोड़ा-थोड़ा बोतल से भी डाल सकते हैं, लेकिन बोतल में ना भर के आप इस तरीके से सिंपल से तरीके से भी आप चमचे से ही बना सकते हैं। तो ये थोड़ा-थोड़ा बैटर इसके अंदर डालते जाएंगे और जैसे ही झाग बैठ जाएंगे फिर दोबारा से इसके अंदर ये बैटर डालेंगे। तो आपको इसी तरीके से ये प्रोसेस करनी है तब तक कि जो घेवर है वो अच्छी सी इसकी लेयर सी नहीं बन जाती है, जितना आपको मोटा चाहिए उस हिसाब से। तो ये थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते जाना है और जैसे ये झाग नीचे चले जाएं फिर दोबारा से इसके ऊपर डालना है। और फिर कोई बेलन या फिर स्पैचुला लेके ना आपको बीच में इस तरीके से होल बना लेना है।
और फिर इसके अंदर ये बैटर डालना है। तो इस तरीके से अगर आप घेवर बनाएंगे ना तो आपका घेवर एकदम से परफेक्ट बनेगा। बस छोटी-छोटी बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखना है, जैसे बैटर ठंडा होना चाहिए और तेल को गर्म रखना है, तब तो आप ये घेवर बना रहे हैं। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे ना तो घेवर बनाने में आप कभी भी फेल नहीं होंगे। हर बार आपका घेवर एकदम से परफेक्ट बनेगा, ना ही बिखरेगा, एकदम क्रंची बनेगा। तो बस इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा बैटर डाल के ये घेवर तैयार कर लिया है। अभी क्या करेंगे कि इस तरह की कोई चम्मच ले लेंगे या फिर आप चाकू भी ले सकते हैं और फिर इसका साइड से इस तरीके से छुड़ा देंगे और इसे तेल में डिप कर देंगे ताकि इसके ऊपर से भी अच्छा सा कलर आए और ये ऊपर से भी पक जाए। तो ये देखिए मैंने इसको इसके अंदर इस तरीके से तेल में डुबो दिया है। जैसे ये पकेगा ना फिर अपने आप से ही ऊपर भी आ जाएगा। तो आपको इस तरीके से थोड़ा इसे डिप करना है, फिर बहुत ही सावधानी से इसे निकालना है, क्योंकि जैसे ही आप इसे बनते ही निकालेंगे ना तो ये हल्का सा नरम रहेगा, जिसे टूटने का डर रहता है। तो आप देख रहे हैं कि ये ऊपर आ गया है, तो घेवर बन के तैयार हो गया है। अभी आप चम्मच और स्पैचुला की मदद से इस तरीके से इसे निकाल लीजिए ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो इसी के अंदर निकल जाए। और फिर इसे इस तरीके से झर पे रख दीजिए ताकि जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो और भी इसके अंदर निकल जाएगा। फिर दूसरा घेवर भी आपको उसी तरीके से बना करके तैयार करना है। बस इस समय पे भी आपको गैस की फ्लेम को हाई करना है और फिर थोड़ा-थोड़ा बैटर डाल के इसी तरीके से ये घेवर भी बना करके तैयार कर लेना है। तो सारे घेवर आपको इसी तरीके से बनाने हैं, एक बार में ज़्यादा घोल नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाइए और गैस की फ्लेम को हाई रखिए। बस ये छोटी-छोटी बातें आप याद रखिए और आपका घेवर एकदम से परफेक्ट बनेगा। तो ये दूसरा वाला घेवर भी बन के तैयार हो गया है, इसे भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन इतने बैटर में चार से पाँच घेवर बना करके तैयार कर लिए हैं। तो आप चाहे तो फिर छोटे वाले भी बना सकते हैं, जैसे कोई छोटा पतीला है उसमें भी आप बना सकते हैं। तो आप देख रहे हैं ना कि कितने जालीदार और एकदम से क्रंची घेवर बन करके तैयार हुए हैं। तो ये देखिए मैं आपको हर तरफ से घुमा के दिखा रही हूँ कि कितने परफेक्ट घेवर बन के तैयार हुए हैं। तो एक कटोरी मैदा से आप इतने घेवर बना करके तैयार कर सकते हैं। और अभी जो मैंने चाशनी रखी हुई थी ना, वो चाशनी इस तरीके से इसके ऊपर डालेंगे ताकि ये मीठे हो जाएं। तो इस तरीके से आपको इस पे हर तरफ चाशनी डाल देनी है। फिर मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध की rabri बना के रखी हुई है। आपको क्या करना है कि एक लीटर दूध लेना है, उसके अंदर चीनी डाल के उसे गाढ़ा कर लेना है। जितनी आपको rabri गाढ़ी या फिर थोड़ी पतली चाहिए उस हिसाब से आप बना सकते हैं। कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। बस दूध को लगातार चलाते हुए गाढ़ा करना है। आप चाहें तो उसके अंदर अपनी पसंद से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, इलायची पाउडर डाल सकते हैं। तो मैंने ये rabri बना करके पहले से ही तैयार रखी थी, क्योंकि नहीं तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती।
फिर इस रबड़ी को ना घेवर के ऊपर अच्छे से लगा लेना है और अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेना है। तो ये घेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। एक बार आप ये रबड़ी वाले घेवर ज़रूर बना करके देखिए, सभी को पसंद आएंगे। मैंने यहाँ पे दो घेवर पे रबड़ी लगा करके तैयार की है और जो बाकी के हैं ना उन्हें हम रख देंगे, ताकि फिर जब मन हो तब उस पर चाशनी डाल के और इस तरीके से रबड़ी लगा करके खा सके। तो एक ही बार में सब पे रबड़ी लगा के या चाशनी लगा के नहीं रखना है, इससे फिर जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएंगे। आपको तब खाने हैं तभी इनके ऊपर आप चाशनी डालिए और रबड़ी लगाइए और फिर इसे कई दिनों तक भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आप इन्हें सूखा ही रखेंगे तो ये ख़राब नहीं होंगे। तो आप देख रहे हैं ना कि कितने टेस्टी ये घेवर बन करके तैयार हो गए हैं। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये घेवर की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि मैं आपके लिए ऐसी न्यू न्यू रेसिपी लाती रहूं। तो मिलते हैं ऐसी किसी न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.